सडक पर एक चाय के ठेले पर चाय पांच रुपे की मिलेगी आपको किसी नॉर्मल होटल पर जाओगे तो 20-25 रुपे की मिलेगी स्टारवक्स में चले जाओगे तो 300-300 के आसपास मिलेगी फाइव स्टार होटल में चले जाओगे तो वही चाहे आपको पंदरासो दो हजार की भी मिल सकती है कहने का तात पर यह है कि चाहे तो वही है बस जंगा बदल रही है जंगा बदली तो वैल्यू बड़ी या वैल्यू कम भी हुई जिन लोगों के साथ आप रहते हो अगर वह आपको बेकार बनाते हैं नाकारा फील कराते हैं आपको नीचा गिरा रहे हैं तो भाई साहब उस जंगा को छोड़के बिलकुल फटाफट निकल जाइए और बदल लीजे अपनी जिन्दगी अपनी वैल्यू बढ़ा लीजे अभी टाइम है बचपन में किस-किस के साथ ऐसा हुआ है कि जब आपको गलती करते थे तो मम्मी आपको पीटती थी और फिर आप रोने लग जाते थे फिर मम्मी आपको और मारती थी फिर और जादा मारती थी जब आप रोते-रोते चिलाने लग जाते थे फिर और जादा पिटाई होती थ जब मम्मी मार भी होती थी, और उनके हाथ की चूडिया टूड जाती थी, फिर और ज़्यादा पिटाई होती थी, जब वो चूडिया चुप जाती थी, मतलब किसके साथ हुआ है और कुछ-कुछ बच्चे ऐसे भी होते थे, जिने एक चाटा भी नहीं लगा होता बचपन से ये थोड़ा सा अजीब है करीना कपूर खान के दो बच्चे है और सैफ अली खान उनके हस्बेंड है 1991 में जब सैफ अली और अमिता सिंग की वैडिंग सेरिमनी अटेंड करी थी करीना कपूर ने तो वो 11 साल की थी 11 साल की बच्ची थी सिर्फ ऐसा है सुनने में कि जब करीना कपूर ने कपल को कॉंग्रेचुलेट किया तो सैफ ने रिप्लाई में का कि थेंक्यू बेटा नथिंग इस इंपॉसिबल ये जो आपके स्क्रीन पर दो तेरा डिजिट नंबर दिख रहे हैं इनको मल्टिप्लाई करना है बिना किसी कैलकुलेटर के वो भी 28 सेकिंड में इंपॉसिबल है ना पर ये पॉसिबल कर दिया था शकुंतला देवी जी ने 18 जून 1980 को सिर्फ 28 सेकिंड में से सॉल्व कर दिया था अभी तक इनका record कोई और नहीं तोड़ पाया है ये है fastest human calculator तो स्वागत है आपका 21 सेंचूरी में जहां पर सेक्स तो फ्री में है पर प्यार मेंगा है जहां पर virginity होने से इतना दुख नहीं होता है जितना दुख फोन खोने से होता है अगर आप यहां पर अपने partner को cheat ना करो तो आप sharp और smart नहीं हो जहां पर TikTok स्टार का future बहुत जादा bright माना जाता है किसी MBA graduates से जहां पर bathroom photo studio बन चुके हैं जहां पर भगवान के लिए 2 मिंट आग बंद करना भी बहुत difficult हो गया है जहां पर iPhone लेना किसी BTEC ये MBA की डिगरी से बहुत जादा माना जाता है जहां पर मंदिरो चल्च एक dating point बन गया है पाचों उंगलियों के अंदर अलग-अलग मतलब जब हम rings पहनते हैं थम यह दिखाते हैं आपका character कि आप trustworthy personality हैं इंडेक्स फिंगर ये दिखाते है पावल, leadership and authority मिदल फिंगर इट सिंबलाइसे बैलेंस और रस्पांसिबलिटी रिंग फिंगर इट सिंबलाइसे रिटिविटी, ब्यूटी and romantic relationship लिटिल फिंगर इट सिंबलाइसे इंटेलिजेंस and sentiments